दोस्तों आग्सर हम हमारे iPhone या फिर iPad या फिर iPhone को ही दूसरे कोई Apple डिवाइस के साथ सिंग करना चाहते हैं उनके सारे डेटा हम सुंख करना चाहते हैं लेकिन ऐसा होता है कि हमारे डेटा दूसरे डिवाइस पर सिंक नहीं होते हैं तो अब अगर हमारे यहां पर आइफोन पर फोटो ओपन करें तो आप देखेंगे नीचे आइट्लाओट सिंकिंग हो रहा है लेकिन अगर हम अगर आइपड पर देखे देखिए यहां पर कोई भी फोटो वीडियो इस फोन का सिंक नहीं हो रहा है डेटा इस डिवाइस से दूसरी डिवाइस पर नहीं जा रहे हैं तो इस प्रॉब्लम की सबसे पहला वज़ा हो सकते हैं आपके इंटरनेट अगर आपके डिवाइस पर वाइफाई ठीकता बहिकने करें तो आपको सिंकर doting Creator देटा के वन холод वक्त आपको वाइफाई यूज़ करना ही ज्यादा बहतर रहेगा दूसरे प्रॉब्लम हो सकते हैं आपके एपल आईडी अगर आपने दोनों डिवाइस पे अलग अलग एपल आईडी यूज़ करें हैं लेकिन आप यह चाह रहे हैं कि आपके आईफोन के फोटो वीडियो आपके आईप महीं कर चुके हैं लेकिन हमारे रिवाइस पे फोटो वीडियो नहीं हो रहा है यहांः पर आइपेड पर फोटो का सिंकिऊंच के तो अगर हम इसे turn on करने जाते हैं तो देखे हमारे सामने ऐसे pop up आते हैं कि हमें और भी storage चाहिए कि हमारे iPad पे जीतने सारे photos हैं यह already iCloud पे sync होने की कोशिश करे हैं लेकिन हमारे iCloud का storage जहें वह almost full हो चके हैं जिसलिए हमारे iPad का photos वीडियो वहां पे sync नहीं हो पा रहे हैं तो इसलिए हमें जो करना है यहां पे आपको अप्ग्रेड options पे टैप करके आप चाहें तो iCloud का storage अप्ग्रेड कर सकते हैं लेकिन अगर आप अप्ग्रेड नहीं करना चाहते हैं तो आपके iPad से कुछ photos वीडियो डिलीट करके आप यहां पे storage बना सकते हैं आपका storage प्रॉब्लम को solve करने के साथ साथ सिंकिंग का जो प्रॉब्लम है वह भी solve हो जाएंगे आपके device पे storage का भी कोई problem नहीं है फिर भी आपके data sync नहीं हो रहा है तो इसका एक और वज़ा हो सकते हैं वो होते हैं आपके device के power और power saving mood अगर आपने कोई भी device पे power saving mood turn on करके रखे हैं तो आपके data sync नहीं होंगे इसलिए आप simply यहां पे low power mood का जो option उसे turn off करके रखे हैं अगर आप किसी device पे low power mood turn on नहीं भी करके रखे हैं चार्ज कम होने के वज़े से भी यह sinking problem हो सकते हैं अगर आप अपने दोनों डिवाइस को charger के साथ connected रखेंगे तो यह जल्दे जल्दे sync करने में आपको बहुत मदद करेंगे यह सब कुछ करने से ही आपके एक एपल डिवाइस से दूसरे एपल डिवाइस पर डेटा सिंकिंग का जो problem है वह जरूर सॉल्फ हो जाएंगे आशाकर्थ हमारे वीडियो आपको अच्छे लगे होंगे हमारे वीडियो देख के आपको हिल्प हुए तो वीडियो के लाइक करदे शेयर करदे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भोले धन्यवाद